पूरा प्रिवार बहुत खुस हो जाता है लेकिन संद्या आंचल बड़ी मा काफी जद अगुसे में हो जाते हैं जहां पर अब जो बड़ी मा वो बॉल रही होती है कि हमने इस लड़की को इतनी बाश हम जाया कि तुम इस गर्षे दूर हो लेकिन यह समझने का नाम ही नहीं लेती हमने इसे बताया था कि इस गर्में आने की कोई जरूरत नहीं है तो हम पर पूरा प्रिवार एक्दम से चौक जाता है राय बहादूर बोलने लग जाते हैं इसका मुतलब बड़ी वहुआ आपको पता था कि सुमन जिन्दा है तो आपने पहले क्यों नहीं बताया कि सुमन जिन्दा है तो फिर वहाँ पर बड़ी मा बोल देती हैं कि हम जब तक बता दे उससे पहले काफी ज़्यादा देर हो चुकी थी क्योंकि उससे पहले ही जब हमने सुमन को देखा था उससे पहले अंसुमन बपुगा पड़ चुके थे संद्य की मांग और फिर हमने वहाँ पर पूरा परिवार गुसे में हो जाता है बड़ी मा के उपर लेकिन आप सबसे पड़ा ट्विश्ट देखने को मिलने वाला है जहां पर आप राजवीर पिकर आ जाता है जहां पर पूरा ड्रामा सुरू हो चुका होता है सौरब भी पुलिस के साथ गर आ चुका तो बोल देता देखिए यहां पर तो अनसुमन को यह भी नहीं पता है कि उसकी पतनी कौन है तो यह इस बच्ची की परवरिस कैसे करेंगे मैं तो कहता हूं कि आप इस बच्ची की कश्टडी मुझे देही दीजिए तो वहां पर पुलिस और जो वह औरत होती है वह सौरब का पता लगाना है कि क्या यह जो परिवार है इस बच्ची को संबालने के लाइक है या फिर नहीं तो वहां पर अब सौमन उठाती है बहुत बड़ा कदम जहां पर अब राजवीर भी उठाने वाला है बहुत बड़ा कदम जहां पर वह सौमन को उसकी जिंदकी में आके ब प्रत होने लग जाती है उसे गुसा होने लग जाता है गुसा आने लग जाता है बोलने लग जाता है कि सुमन तुम मुझे दोखा कैसे दे सकती हो तुम इस राजविर के पास कैसे जा सकती हो तो अब देखना काफी दिल्चस्प आने वाला है कि आखिर कैसे होंगे सुमन और और उन्स वन एकल